तो उत्तराखंड के साथ साथ प्रदेश ने भी अपनी counseling प्रोसेस स्टार्ट कर दी है MBBS के लिए। और उत्तर प्रदेश में हमेशा ना दो वेबसाइटें चलती हैं, एक counseling की और एक इन्फॉर्मेशन देने की। उत्तर प्रदेश और हरियाणा ऐसे तीन चार स्टेट हैं जो आपको बहुत कंफ्यूज करते हैं। तो उत्तर प्रदेश की जो वेबसाइट है उसका नाम है U P NEET dot G O V dot in और जो दूसरी है वो है D G M E dot U P dot government dot in. सबसे बड़ा जो चेंज इस साल हुआ है और जिसकी वजह से काफ़ी फ़र्क पड़ेगा कट ऑफ में, वो है राउंड वन से पहले जो दो लाख की security deposit लेते हैं ये लोग, वो अब आपको डीडी के बदले वी कैन पे ऑनलाइन और we are paying online. So देखिए, सबसे जो यूपी में हमारे सारे क्लाइंट्स जानते ही हैं, मेरे श्रोता जानते हैं, इंडिया की counseling को दोबारा से समझाने का तो वक्त नहीं है, लेकिन स्टेट्स में शायद यूपी, शायद ही पक्का यूपी एकमात्र स्टेट है जो राउंड वन से पहले security deposit लेता है। डीम्ड यूनिवर्सिटीज भी लेती हैं, इस साल से उत्तराखंड ने भी लेना शुरू करा है, जो हम ये लाख दो लाख रुपए की बात करते हैं, लेकिन राउंड वन से पहले पैसे लेना पहली यूनिक चीज। दूसरी यूनिक चीज, फ्री एग्जिट ना होना। जी हाँ, उत्तर प्रदेश इस मामले में एकमात्र स्टेट है जिसमें अगर आपको राउंड वन में सीट मिलती है और आप नहीं लेते हैं तो आपके ये दो लाख के security deposit जब्त हो जाता है। और सबसे बड़ा था नंबर तीन, ये दोनों रूल तो इस साल भी हैं, लेकिन जो तीसरा रूल था वो ये था कि ये जो प्रोसेस भी थी ना, ये बड़ी कम्बरसम थी। तो एकमात्र उत्तर प्रदेश स्टेट ऐसा था कि जिसमें ये राउंड वन से पहले आपको वो दो लाख रुपए का डिमांड ड्राफ्ट, पहले आपने रजिस्ट्रेशन कराई अपने अपने घरों में या आपके काउंसलर ने करी, रजिस्ट्रेशन फी आज भी दो हज़ार रुपये ही है, लेकिन फिर आपको वो रजिस्ट्रेशन फॉर्म, सात आठ अपने नॉर्मल कागज और वो दो लाख का डीडी बना के यूपी आना पड़ता था। देखिए, यूपी में ये नोडल सेंटर नाम का शब्द आप बार बार सुनोगे, अभी भी जो फॉर्म भर रहा है उसने चूज करा नोडल सेंटर। वो बात अलग है कि सरकारी लोग हैं तो उस फॉर्म में जो शब्द लिखे हैं वो बड़े कंफ्यूजिंग हैं, वो भी मैं एक्सप्लेन करूंगा। पॉइंट यही है कि वो नोडल सेंटर ना वो पूरे यूपी में फैले हुए, क्योंकि वो बेसिकली यूपी के सरकारी कॉलेज हो गए। तो जो लोग हरियाणा साइड से आ रहे हैं उनके लिए सहारनपुर नियरेस्ट हो गया, जो दिल्ली वाले हैं उनके लिए ग्रेटर नोएडा हो गया, जो थोड़ा मध्य प्रदेश ग्वालियर साइड से उनके लिए आगरा था, फिर लखनऊ वगैरह तो हो ही गए, और फिर उधर से ईस्ट उत्तर प्रदेश में भी तो जितने भी गवर्नमेंट कॉलेजेस होते हैं वो बन जाते हैं नोडल सेंटर, जहां पर आपको ये डीडी लेके जाना होता था, वो भी स्टूडेंट को। तो ऐसा भी नहीं कि आपने अपने किसी जानकार को कुरियर कर दिया कि भाई तू जाके करवा रहा, या किसी रिश्तेदार को बोल दिया, नहीं, कैंडिडेट का जाना जरूरी होता था। तो इमेजिन कीजिए अब आप एक बंगाल के रहने वाले, हमारे क्लाइंट्स होते हैं नॉर्थ ईस्ट के रहने वाले, साउथ के रहने वाले, मध्य प्रदेश में इंदौर साइड पे रहने वाले, जहाँ से यूपी दूर पड़ता है। अब इसी आलस में कि ये सारी प्रोसेस करने कौन जाएगा, वो लोग यूपी का रजिस्ट्रेशन फॉर्म नहीं भरते थे। लेकिन ये जो तीसरा प्रोसेस चेंज कर दिया है, वो तीसरा प्रोसेस यही चेंज हुआ है, जो उनके सारे नोटिस आए ना, सबसे बड़ा जो चेंज हुआ कि हम दो लाख रुपए का security deposit ऑनलाइन जमा कर सकते हैं। और ये जो दो लाख रुपए का security deposit ऑनलाइन जमा हो गया, इसकी वजह से काफ़ी चेंज हो गया इस बार जो प्रोसेस चल रही है, जो इंफॉर्मेशन चल रही है, ये जो पहला, सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट आया 22 से स्टार्ट हो गया, अट्ठाईस तारीख तक का टाइम है, deposit of registration fees और साथ में सिक्योरिटी फीस ऑनलाइन। फिर यूपी हमेशा एक मेरिट लिस्ट देता है जिन लोगों ने फॉर्म भरा है। और देखिए सिक्योरिटी फीस इवन जो यूपी डोमिसाइल के सरकारी गवर्नमेंट कोटा के लोग हैं उनको भी तीस हज़ार रुपये देने पड़ते हैं फॉर गवर्नमेंट फीस। और जो दो लाख रुपए देते हैं उनका प्राइवेट MBBS और बीडीएस दोनों कवर हो जाता है। जो लोग सिर्फ बीडीएस देख रहे हैं प्राइवेट, उन्हें एक लाख रुपए देने होते हैं, राइट। उसके बाद तो वही है choice filling and normal process. लेकिन ये जो डीडी वाला प्रोसेस चेंज करा है उत्तर प्रदेश ने, इसकी वजह से I am expecting कि रजिस्ट्रेशन बहुत बढ़ेंगे, कट ऑफ ऊपर जाएंगी सारे कॉलेजेस की। खासकर देखिए दो बातें, उत्तर प्रदेश अब के 25-30 टोटल प्राइवेट कॉलेज हैं, पाँच माइनॉरिटी, पच्चीस नॉन माइनॉरिटी। पच्चीस नॉन माइनॉरिटी में जो पैकेज है वो पैंसठ लाख से शुरू हो जाता है, बहत्तर लाख तक जाता है, और माइनॉरिटीज के नाइन्टी, नाइन्टी फाइव लाख तक जाता है, जिसमें चार मुस्लिम माइनॉरिटी है, एक जैन माइनॉरिटी है। लेकिन तो माइनॉरिटी तो महंगे पड़ते हैं, लेकिन नॉन माइनॉरिटी अगर अब आप देखो, आप नॉर्थ में रहने वाले हो, पंजाब क्लोज स्टेट है, कम फीस है, साढ़े तीन लाख और नौ लाख रुपए, जिसकी वजह से अगर आप पंजाब के भी और आपके चार सौ नंबर से कम है तो आपको सीट मिलने का चांस कम हो जाता है पंजाब में। हिमाचल में एक ही कॉलेज है प्राइवेट, हरियाणा में गिन के पांच हैं, जिनमें दो की रेपुटेशन कुछ बहुत खास नहीं है या मैं कहूँ ख़राब है। उत्तराखंड में अब तीन हैं, लेकिन नॉन उत्तराखंड वाले के लिए नब्बे लाख से ऊपर पड़ता है, तो पैंसठ सत्तर लाख की रेंज में। मध्य प्रदेश में वो मेधावी छात्र योजना के चक्कर में अगर आप चार सौ नंबर वाले हैं आपको मध्य प्रदेश में सीट नहीं मिलेगी, छत्तीसगढ़ में नहीं मिलेगी। तो इन सभी स्टेट्स के बच्चों के लिए राजस्थान हो गया, राजस्थान डोमिसाइल को तो खैर बहुत आसान है मैनेजमेंट कोटा की फीस सीटें लेना, लेकिन वो भी महंगा ही पड़ता है। तो Uttar Pradesh becomes a very good option, खासकर पिछले छः सात साल से जब से हिडन चार्जेस बंद हो गए हैं, और इस प्रोसेस की वजह से you can expect कि कट ऑफ बहुत ऊपर जाएंगी। जो भी एडमिशन उत्तर प्रदेश में होता है वो राउंड वन में हो जाता है, because of that no free exit rule. और राउंड टू में इसलिए उत्तर प्रदेश एकमात्र स्टेट है इंडिया का, इंक्लूडिंग एमसीसी counseling, जिसमें राउंड टू में कट ऑफ हमेशा ऊपर जाती है। बाकी हर जगह एक बार कट ऑफ नीचे जाती है राउंड टू में। उत्तर प्रदेश में राउंड वन में जस्ट क्योंकि दो लाख के चक्कर में देखिए वही तो फॉर्म भरेगा ना जो सीरियस है, तो राउंड टू में जो फ्रेश रजिस्ट्रेशन होती है तो वही लोग आते हैं जो हर जगह से सताए दुखियारे होते हैं, जिन्हें डीम्ड नहीं मिला, कुछ और नहीं मिला, और वो अक्सर ज़्यादा मार्क्स वाले होते हैं।
सो ये उत्तर प्रदेश में होने वाला ये जो खास चीज़ है, इस पेज पे ये लिखा हुआ था। बाकी फीसेस तो पहले आ चुकी थी कि सब कुछ कॉमन है, सेम है। ये दो लाख रुपए, एक लाख रुपए यहाँ जैसा हमने कहा ऑनलाइन। हाँ, एक और उत्तर प्रदेश में बड़ी अजीब दिक्कत हो रही है। जब आप फॉर्म भर रहे हो, एक आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपने ट्वेल्थ कहाँ से करी, और फिर से अगर आपने टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ अगर यूपी से करी है तो आप ऑलरेडी यूपी की स्टेट कोटा के लिए पात्र हो जाते हो। जी हाँ, तो उत्तराखंड की तरह उत्तर प्रदेश से भी अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ करते हो तो आप उत्तर प्रदेश का रिजर्वेशन ले सकते हो, चाहे आप उत्तर प्रदेश का डोमिसाइल नहीं हो। तो तो अगर आप अगर आप फॉर्म में बोलेंगे कि मैंने टेंथ ट्वेल्थ दोनों यूपी से करी है तो आपसे डोमिसाइल मांग ही नहीं रहे। हाँ, आपने दोनों में से एक भी बाहर से की है या दोनों बाहर से करी है, उस केस में वो आपसे डोमिसाइल सर्टिफिकेट मांग रहा है। जो जैसे यूपी के डोमिसाइल जो शायद दिल्ली रहते हैं या पढ़ने के लिए कोटा चले गए थे, ताकि उनको भी रिजर्वेशन मिले। अब कंफ्यूजन क्या हो रही है, दिल्ली का बच्चा, खासकर दिल्ली का या हरियाणा का, जो यूपी के प्राइवेट कॉलेज में जाना चाहता है, इट्स ओपन स्टेट, क्योंकि उसके टेंथ ट्वेल्थ यूपी से नहीं है, तो उससे ज़बरदस्ती डोमिसाइल सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, क्योंकि इनके सॉफ्टवेयर का ग्लिच है ये। लेकिन मैं अगर दिल्ली का हूँ तो आप जानते हो दिल्ली में तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट नाम की चीज़ होती ही नहीं है। सो काफ़ी हमारे पास कल भी कॉल्स है कि सर अब दिल्ली के बच्चे हैं और जब हम फॉर्म भर रहे हैं तो हमसे डोमिसाइल सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है और वो अपलोड किए बिना आप आगे बढ़ नहीं पा रहे, और वो तो दिल्ली में बनता ही नहीं है। तो कोई बात नहीं, आप अपना आधार या क्लास टेंथ की मार्कशीट डाल दो। दो ही चीज़ें मांग रहे हैं यूपी वाले भी ना, डोमिसाइल मांग रहे हैं और क्लास ट्वेल्थ मांग रहे हैं, राइट। दो ही पेपर अपलोड कराए जा रहे हैं यूपी में भी। और उत्तरा तो बहुत सिंपल फॉर्म है यूपी का उस मामले में, तो उसमें मत घबराइए। हाँ, डेफिनेटली अगर आप कोई कोई भी रिजर्वेशन आप ले रहे हो, OBC, S T, S T, E W S, तो वो कागज आपसे मांगा जाएगा। तो देखिए लिखा भी हुआ डोमिसाइल सर्टिफिकेट ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने हाई स्कूल तथा इंटरमीडिएट दोनों परीक्षाएं अथवा एक यूपी के बाहर से करी है। पर मैं दिल्ली का हूँ, मुझे डोमिसाइल बेनिफिट तो मिलना नहीं है, पर ज़बरदस्ती मुझसे मांग रहे हैं। ठीक है, हरियाणा वाले, राजस्थान वालों के पास तो डोमिसाइल होता ही है, तो हमने उनका अपलोड कर दिया, जिसकी कोई खास ज़रूरत है नहीं। फिर से वही लिखा हुआ है कि अगर आपको सीट मिली और आपने नहीं ली तो आपके पैसे खराब हो जाएंगे। ठीक है, ये उत्तर प्रदेश का रूल जो बार बार आता है वो यही होता है। उत्तर प्रदेश में ये भी होता है कि अगर आपने सीट मिली, आपने ले ली और राउंड टू से पहले अगर आप उसको छोड़ दोगे तो कुछ पैसे काट के आपको ये फीस भी और दो लाख रुपए की भी राशि वापस मिल जाती है। तो वो डिटेल जो होती है मैं आपको पैराग्राफ पढ़वा देता हूँ। ये बार बार कहते हैं जी सुभारती मेडिकल कॉलेज ने अपने आप को माइनॉरिटी बनने के लिए बहुत सालों से अप्लाई किया हुआ है। जिस दिन वो बुद्धिस्ट माइनॉरिटी बन गया उसकी फीस पैकेज पैंसठ लाख से शायद सीधा पचानवे लाख हो जाए। पिछले पाँच साल से चल रहा है, लेकिन फिर भी जो लोग सुभारती भरना चाहते हैं वो इस पैराग्राफ का ध्यान रखिएगा और आप देख लीजिएगा कि हो सकता है कि आप पचानवे लाख वाले पैकेज में पहुंच जाओ अगर उनका वो अप्रूव हो गया तो, ठीक है ना। तो ठीक है, ये वही है कि आपने फर्स्ट राउंड में सब कुछ करा लेकिन आपने अगर चॉइस फिलिंग नहीं करी तो सेकंड राउंड में कर सकते हो। ये चार पेज के रूल है, शुद्ध हिंदी में लिखे हुए हैं। ये देखिए, ये जो ये जो ड्राफ्ट है ये बनेगा फीस का। तो जब आपको सीट मिल जाती है तो आप कॉलेज में नहीं जाते, ये जो नोडल सेंटर जो आपने चुना है अब वहां पर जाके ड्राफ्ट लेके जाओगे, जो ट्यूशन फी होगी ना उस कॉलेज की उतने का, राइट। और फिर अलग रूल्स हैं इनकी, रिजाइनिंग रूल्स हैं कि अगर आप छोड़ते हो तो आपके कितने पैसे कटेंगे, आप कब छोड़ते हो तो कितने पैसे आपके कटेंगे, ये सब ये आपको बताते हैं। ये शायद इनके ग्यारह पेज में देखिए, ये ये सारे इनके नोडल सेंटर बनते हैं। जैसा मैंने कहा था ये हर कोने में है यूपी के। और देखिए त्याग पत्र देने की स्थिति में उन्होंने लिखा होता है कि आप कैसे कैसे रिजाइन करोगे तो कितने पैसे कट के आपको पैसे वापस मिल जाते हैं राउंड टू से पहले। राउंड थ्री में आपको सीट मिली, आपने ले ली, फिर तो आपके पैसे वापस नहीं होंगे, राइट। तो ये है सारा उत्तर उत्तर प्रदेश का रूल इस साल के लिए। और जैसा कि मैंने कहा कि जो लोग हमारी अभी भी हमारे पास हमारे पास हमने तो फोर्टी सीट्स फुल हो गई थी हमारी, लेकिन पांच बच्चों ने अभी अभी विड्रॉ कर लिया क्योंकि उन्होंने डिसाइड किया कि वो ड्रॉप करेंगे। तो पांच हमारे पास वैकेंसीज है हमारी प्रीमियर counseling के लिए। आप हमें कॉल कर सकते हैं nine six four three three six two three two zero पे। कोई छोटी कंसल्टेशन लेनी हो आप जानते ही हैं, पंद्रह मिनट बात करने के twenty five hundred rupees, forty five minutes बात करने के लिए पाँच हज़ार रुपये are our basic consultation charges. So best wishes, best of luck इस MBBS 2022 admission season के लिए। भगवान करे आपको बेस्ट सीट मिले। Happy Diwali once again, bye bye.